कॉरिंटाइन सेंटर डांस का वीडियो हुआ वायरल किशोर त्रिवेदी जी का कहना है कि कॉरिंटाइन सेंटर में मनुरंजन की ववस्था कराई जाए मुंबई में कॉरोना महामारी का असर बढ़ता ही जा रहा है बीमसी द्वारा कॉरोना टेस्ट के बाद जो पॉजिटिव आते हैं या पॉजिटिव के संपर्क पे आते हैं तो उसको हस्पिटल या कॉरिंटाइन सेंटर में भेज़ जाता है सोचल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें कॉरिंटाइन सेंटर में कॉरिंटाइन की एक व्याक्ती डांस करते दिखाए दे रहे हैं ये वीडियो दैसर पूर्व आशोकवन इस्तित पॉरिंटाइन सेंटर का है मुझे कहा गया कोविट के बारे में कुछ बताईए मैं तो खुद एक कोविट का मरीज रहा चुका हूँ पहले मैं कहूँगा कि जो प्राइवर्ट हस्पिटल है इसमें जो लूट पार चलते उसे रुखना चाहिए सरकार में और दुसरी बात है कोविट सेंटर में जो लोग रहते हैं कोविट रहें रहें या वपे बीमार रहें उनके भी मुनोरंदें की कुछ सुधा कभी कभी आता है कि लोग अंदर क्रिकेट खेल रहें का अंडाल के क्या करेंगे कुछ दिन बेटे बेटे अपने बीमार मैसूद करेंगे इस से तरफ न वह इंटेर्टेंबन के लिए उनको खेल कुछ जिया जाए प्रोग्राम के जाए ताकि उनको लगे नहीं कि हम बीमार है कोविट कोई बीमारी तो है नहीं वो है, सर्थी खासी या अंत्री को वेपलो काते हैं, उसके लिए इलाज भी चाल लें, और लोगों को ए महसूद भी नहों कि मुझे कोविड है, इस परका कुछ अंत्याम होस्पितिलों में अब कोविड सेंटर में किया जाए, वेक्सिलेशन को घर घर किया जाए, वेक्सिल अचाहिए कि ट्रावर्ट हस्पितलों को भी ठुट छूट दिया जाए, उनको कम रेट से कैसे वो इरादो का मरीजो का इलाज कर सके, ऐसा स्विधा दिया जाए, सभी वेक्सिलेशन का इंत्याम किया जाए, ट्रावर्ट हस्पित बोलाए तुम भी करो, व्योंकि इतना है भारत में जन सेंगा किसा आपको जल्दी करना है तो आपको जोर लगाना पड़ेगा, इसलतरा मैं चाहिए कोविड में कुछ विधा लोगों के लिए रहे, ताकि कोविड से जल्दी में जल्दी हमको आराम मिले, वो कोविड पूरी तरह से भारत से भाग जाए